हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं अगली थ्योरम लेकर के आया हूँ। थ्योरम 10.3 है, class 9th की maths से चैप्टर 10 सर्किल चैप्टर से लिया गया है। तो इस थ्योरम को हम इस video में डिस्कस करेंगे, आप बस इस video को ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे ये थ्योरम 10.3 है, the perpendicular from the centre of a circle to a chord bisect the chord. इस थ्योरम में हमें यह बताना है कि ये जो सर्किल का chord ए बी है, यहाँ पर ओ एम लाइन ए बी को बाइसेक्ट कर रही है। इसका मतलब एम मिड पॉइंट पर है, हमें प्रूव करना है A M is equal to B M. हमें क्या प्रूव करना है? A M is equal to B M. तो चले फिर शुरू करें। सबसे पहले हम गिवन राइट करेंगे। Let A B be the chord of circle with centre O and O joined to M such that OM is perpendicular on AB। ठीक है, अब ध्यान देना ये perpendicular का सिंबल है। O पॉइंट M पॉइंट पर इस प्रकार से लाइन को ज्वाइन कर रहा है कि OM perpendicular बाइसेक्टर है ऑन AB, ये perpendicular का सिंबल है। तो यहाँ पर हमें ये प्रूव करना है AM equal to BM। तो यहाँ पर हमें ये प्रूव करना है कि ये जो AB chord है ये बाइसेक्ट हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे to prove OM bisect AB। इसका मीन्स ये है AM equal to BM, ये हमें प्रूव करना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम प्रूफ हेडिंग डालेंगे, join OA and OB। देखो ये जो रेडियस है OA और OB, इसको ज्वाइन कर लेंगे। In triangle OAM and triangle OBM we have, क्या है हमारे पास, देखो OA इक्वल टू OB, इसका रीजन, इसका रीजन है रेडियाई ऑफ सर्किल। सर्किल की क्या है, रेडियाई है, और सर्किल की रेडियाई हमेशा क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। ठीक है, दूसरा जो हमारा एंगल OMA है वह इक्वल है एंगल ओ एम बी के, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है ओ एम perpendicular है बी ए बी के, तो यहाँ पर बनने वाला एंगल 90 डिग्री का होगा, क्योंकि perpendicular का मतलब यही होता है कि जिस भी लाइन पर perpendicular लाइन पड़ रही है वहां पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा। ये दोनों इसके इक्वल हो जाएंगे, इसका रीजन ये गिवन है, ठीक है, आप ऐसे भी लिख सकते हो ईच 90 डिग्री। तीसरा जो है O M is equal to O M, इसका रीजन, इसका रीजन है ये कॉमन है क्योंकि ये दोनों में है, ठीक है, कॉमन। तो जब एक बार तीन चीजें हमने इक्वल प्रूव कर दिया तो ये ट्रायंगल जो होगा, so triangle O A M is congruent to triangle O B M by, देखो ये साइड है, ये एंगल है, ये साइड है, by S A S congruence rule, ठीक है। तो यहां पर एस ए एस का मतलब होता है साइड एंगल साइड, तो ये S A S congruency rule से क्या है, इक्वल है। तो जब एक बार कोई दो ट्रायंगल कंग्रेंट हो गया तो हम उसकी किसी भी करस्पॉन्डिंग साइड, किसी भी करस्पॉन्डिंग एंगल को इक्वल बता सकते हैं। और यहाँ पर हमें बताना है कि ये जो ए एम है और ये जो बी एम है ये इक्वल है, तो हम अब कह सकते हैं, है ना, thus A M equal to B M. अच्छा, इसका कारण क्या होगा, बाई सी पी सी टी, है ना, C P C T. C P C T का फॉर्म होता है corresponding part of congruent triangle. तो हम फाइनली कह सकते हैं, तो यहां से हम कह सकते हैं hence O M bisect chord A B और हेंस प्रूव्ड। और ये यहां से क्या हो गया हमारा प्रूव हो गया। आपको हेंस प्रूव्ड जरूर लिखना चाहिए अगर आपको कहीं भी प्रूवेंस पूछा गया है तो। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप चाहो तो video को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.